लास्ट एपिसोड में देखे थे हॉल की दुश्मन और उसकी वाइफ दोनों बहन हैं। ये देख के हॉल के तो सिटी पिटी गोल हो जाते हैं एंड उससे भी बुरा ये होता है कि सीईओ को हॉल उतना कुछ पसंद नहीं आता है। फिर ये दोनों वहाँ से भाग के घर जाते हैं क्योंकि हिंजू को हॉल अजीब सा लगता है, बट उसका हाथ नहीं कांपता, मतलब मॉन्स्टर भी नहीं है। हिंजू बोलती कि कल ही हमें यहाँ से जाना होगा। फिर से शिफ्ट करने की बात सुन के सीईओ भड़क जाती है क्योंकि उसके हिसाब से आज के ज़माने में बुलगज़ल जैसा थोड़ी कुछ होगा। वो बेचारी तंग आ जाती है ये लाइफ से जिधर सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह भागना पड़े, उसकी वजह से हर जगह अपना नाम पहचान चेंज करो और कोई दोस्त मत बनाओ। वो बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और वो अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप कर ली है एंड वो अपने बच्चे को खुद पालेगी। हिंजू बोलती कि ठीक है मैं सब ठीक कर दूंगी, बट सीईओ बोलती है तुम्हें सिर्फ भागना आता है, पहले भी और अभी भी। गुस्सा होके रूम में चली जाती है। वहाँ हॉल को कुछ समझता नहीं है और गुस्से में भी रहता है तो गाड़ी स्पीड में चला के एक्सीडेंट करवा लेता है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ वही ओल्ड लेडी बोलती है हॉल को कि तुम्हारी फैमिली का ये हाल तुम्हारी वजह से ही हुआ है, वो लोग तुम्हारे श्राप में आ गए थे और हर जन्म में तुम वो लोग से मिलोगे, मे बी एज अ दुश्मन और मे बी एज अ दोस्त, और वो फिर से तुम्हारे श्राप में आएंगे, तुम लोग का नाता इतना आसानी से ख़त्म नहीं होगा। फिर एक लेडी आके गाड़ी से उसे ले जाती है एंड वो वही ओल्ड लेडी रहती है। वो हॉल को जानवर का खून लाके देती है जिंदा रहने के लिए। हॉल बोलता है कि अब से डिलीवरी नहीं करने, इस बार उसे आत्मा लेके उसे कुएं में डाल दूंगा और तुम्हारी पीढ़ियों की जिम्मेदारी रहेगी उस कुएं की रक्षा करने की। फिर वो चली जाती है। तभी हॉल को आवाज़ आती है रूम में से, तो जाके देखता है कि वही लड़का है, तो उसे उठा के पटकता है। वो देखता है कि हॉल घायल था बट अभी ठीक है, तो कंफ्यूज रहता है। वो रूम में जाके सब देखता रहता है तो हॉल उसको पकड़ के बोलता है अगर मेरे बारे में किसी को बताए तो हाथ पैर तोड़ दूंगा। वो हॉल पे चढ़ के उसे ही धमकी देता है कि मुझे यहाँ रहने दो, नहीं तो वरना मैं तुम्हारे बारे में नेट पे सब डाल दूंगा। हॉल उसका हाथ पैर बांध के चला जाता है। फिर दिखाता है पहले का मॉन्स्टर जो बारिश में लोगों को मारता था एंड वो वही बस ड्राइवर रहता है। वो अपने जख्म पे पट्टी लगाता है। तभी उसके घर में डार्क होल नाम का आदमी हिंगजू के बारे में पूछता है। वो बताता है कि दूसरा आदमी बीच में आ गया था। डार्क होल बोलता है कि पंद्रह साल से प्रैक्टिस कर रहे हो ना, फिर से ढूंढो उसको। वहाँ दोनों बहन एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं। हिंजू सीईओ को बोलती है कि दरवाज़ा नहीं खोलना, कोई भी आए तो, और खुद जाती है बुलगज़ल को मारने का तरीका ढूंढने के लिए। यहाँ पुलिस वाला डिटेक्टिव से हॉल का नंबर लेके कॉल करता है एंड वो उठाता है वही लड़का मतलब डोयून।
पुलिस वाला बातों बातों में फंसा के उसे घर का एड्रेस ले लेता है। फिर उसके घर जाता है। दोयुन गुस्सा हो जाता है जब उसे मालूम पड़ता है कि पुलिस वाला झूठ बोल के घर तक पहुंच गया है। एंड वो डरा भी रहता है कि अगर घर के मालिक मतलब हॉल को पता चलेगा तो उसे नहीं छोड़ेगा। फिर पुलिस वाला पूरा घर छानबीन करता है। हिंजू की इतनी फोटो देख के वो समझ जाता है कि वही कल्प्रिट है। फिर उसे घर का एड्रेस मिलता है तो वो जाता है दोयुन को लेके, क्योंकि उसने ही हॉल की शक्ल जो देखा था। वहाँ घर में बस ड्राइवर जोर जोर से ठोक के घर में घुस जाता है। हॉल सीयू को बचा लेता है, बट सीयू जैसे ही हॉल को टच करती है तो उसे अजीब सा लगता है। फिर हॉल वो बस ड्राइवर का पीछा करता है। फिर ये लोग कार से आते हुए देख लेते हैं हॉल किसी को पीछा कर रहा है। वहाँ हॉल उसकी बहुत पिटाई करता है। फिर वो लाइटर की हेल्प से पानी गिराता है, क्योंकि पानी में वो मॉन्स्टर और भी ताकतवर बन जाता है। अब वो हॉल का मुकाबला टक्कर के साथ देता है। फिर उसे रस्सी से लटका के छोड़ देता है। वो वो समझता है कि हॉल मर गया है और बोलता है उसने बोला था कि तुम्हें फंसा के यहाँ बुला सकते हैं, वो लड़की की आत्मा हमारी है। फिर हॉल आंखें खोल के बुलगजल बनता है और उससे पूछता है कौन है तुम्हारे साथ। वो बोलता है डार्क होल। इससे पहले और कुछ पूछता वो पुलिस वाला आ जाता है और बोलता है तुम ही हो ना जो हिंगजू को ढूंढ रहा है, और हथियार ढूंढता है। तभी हॉल वहाँ से गायब हो जाता है। ओके, सो वो पुलिस वाला और कोई नहीं, हॉल का फादर रहता है, मतलब राजा जो पहले देखे थे। फिर पुलिस वाला बस ड्राइवर से हॉल के बारे में पूछता है। वो बोलता है कि यही लड़की को मारना चाहता है, मैं जानता हूँ कहाँ मिलेंगे वो लोग। वहाँ हॉल एक को कॉल करके हिंजू के बारे में पूछता है जो उसका पीछा कर रहा था। तभी एक आदमी आता है और उसे मार देता है। हिंजू नर्सिंग रूम में जाके वही लेडी से मिलती है जो वो लोग को अपने साथ रखी थी। वो लेडी वो लोग को बोलती है कि छुप के रहना और बुलगजल के बारे में कभी बात नहीं करना। बट हिंजू आज उसे पूछती है बुलगजल के बारे में, बट वो उसे देख के बोलती कि तुम हम सबको छोड़ के भाग गई थी, इसलिए बुलगजल पीछे से आके हमारा घर जला दिया और मॉम डैड को भी मार दिया, बोल के चिल्लाने लगती है। नर्स आके उसे शांत करवाती है। वो सोते सोते बोलती है कि बुलगजल को बुलगजल के साथ मारो। फिर उसे सीईओ का कॉल आता है, वो सब बताती है और बोलती है कि हॉल के बारे में कि मैंने उसे टच की तो अजीब सा लगा, वो इंसान नहीं है। हिंजू बोलती कि नज़दीक होटल में जाओ, मैं आती हूँ। फिर वो भाग के जाती है। तभी एक गाड़ी में हैंजा मुंडा आता है और वो लेडी के बारे में बोलता है कि कुछ बात करनी है, चलो रास्ते में छोड़ भी दूंगा। बट फिर वो देखती है उसके हाथ में खून लगा है तो भागती है एंड उसका वो पीछा करता है। हिंजू भाग के उसके कार में चली जाती है। वो पीछे से आके कार का कांच तोड़ता है। हिंजू बोलती है कि कौन हो तुम, क्यों कर रहे हो ऐसा।
वो बोलता है, तुम्हें मारना होगा इसकी वजह से, और तलवार निकालता है। तभी पीछे से हॉल आके गाड़ी से उसे उड़ा देता है। फिर हॉल एंजू को ढूंढता रहता है। वो सामने से आके बोलती है, तुम ही मेरा पीछा कर रहे थे ना इतने साल तक, तुम ही बुलगजल हो ना, क्यों मुझे मारना चाहते हो? वो बोलता है, याद नहीं है क्या तुम्हारी जुड़वा बहन को याद था सिर्फ कि तुमने मेरे साथ पिछले जन्म में क्या की थी? हिंदू चिल्ला के बोलती कि तुमने ही मेरी फैमिली को मारे हो ना, और चाकू से उसे मारती है। फिर दिखाता है पहले का जहाँ हॉल बस सियोंग को कुएं में रखना चाहता था, बट फिर आवाज़ सुन के जाके देखता है कि उसकी पूरी फैमिली को कोई और ही मार के भागा था। हॉल हेंजू को वही समझाता है कि मैं मासूम को नहीं मारता, शायद कोई इंसान के रूप में मॉन्स्टर होगा। बट हेंजू बोलती है कि नहीं, वो बुलगजल ही था, उसकी ताकत इंसान जैसे नहीं थी। वहाँ पुलिस वाला दोनों को लेके वो बस ड्राइवर के बताए हुए रास्ते पहुँचता है। तभी वो रस्सी से पुलिस वाले को गला दबाता है। फिर बैलेंस बिगड़ने के कारण वो लोग के कार का एक्सीडेंट हो जाता है। पुलिस वाला उठ के बस ड्राइवर को ढूंढता है, तभी देखता है कि एक आदमी दूसरे को काट रहा है और फिर पुलिस वाले के नाक से खून निकलने लगता है। वो समझ जाता है कि ये बुलगजल है एंड वो वही रहता है, इसलिए बोलते हैं कि कभी शक्ल पे नहीं जाना चाहिए। फिर पुलिस वाला बेहोश हो जाता है। यहाँ हॉल हेंजू की बात सुन के समझ जाता है कि उसके सिवा एक और बुलगजल है। वो फिर महसूस करता है कि वो कोई आ रहा है तो हेंजू को भागने बोलता है और खुद के बॉडी से चाकू निकालता है। डार्क हॉल आके उससे पूछता है कि 600 साल के बाद अभी क्यों टपके हो, मैं तो उससे पहले से इस धरती पे हूँ। फिर दोनों बुलगजल बन के लड़ते हैं। हॉल बहुत मार खाता है, बेचारा कमज़ोर जो रहता है क्योंकि वो इंसान का खून जो नहीं पीता। वो हॉल को काटता है और बोलता है मारूंगा नहीं क्योंकि तुम बस रास्ते में आ गए हो, मैं बस उसकी आत्मा को मारना चाहता हूँ, ये आखिरी बार है उसका, इसके बाद जन्म नहीं होगा। हॉल बोलता है वो आत्मा मेरी है। डार्क हॉल बोलता है मेरा भी उधार है और उसे चाकू से मारता है। यह हेंगजू भागती रहती है, तभी पीछे से डार्क हॉल भी आता है तो उसके कान से खून निकलता है और वो गिर जाती है। वो उसे बोलता है कि आत्मा लेके इंसान नहीं बनना चाहिए था, बट आप पकड़ लिया हूँ, और उसे चाकू से मारने ही जाता है। तभी हेंगजू को उसकी बहन की बात याद आ जाती है। वो बोलती है कि ऐसे इंसान को ढूंढने जिसके हाथ में कट का निशान हो, वही है जिसे बुलगजल को मार सकते हैं। हेंजू समझ जाती कि कट निशान जिसके हाथ में था वो हॉल ही है। वहाँ दोयुन हेल्प करता है हॉल की, बट हॉल खुद ही चाकू निकालता है। हॉल के जख्म में दर्द होने लगता है। वो बोलता रहता है कि क्या किया तुम्हारी बहन ने, अगर मैं तुम्हारी आत्मा तोड़ नहीं सकता तो तुम्हें मार तो सकता हूँ, और उसका गला दबाता है। तभी पीछे से हॉल उस पर चाकू फेंक के मारता है। वो बोलता है कि फिर से मिलेंगे बोल के चला जाता है। फिर हॉल हेंजू को उठाता है ताकि वो अपनी फैमिली का बदला ले सके। हेंजू होश में आके बोलती है कि मेरी बहन ने तुम्हें ढूंढने बोली थी, एक इंसान जिसके हाथ में कट का निशान हो। मतलब इतने दिन से हेंजू जिस तलवार को ढूंढ रही थी वो कोई एक्चुअल तलवार नहीं बल्कि हॉल है, उससे ही बुलगजल को मार सकते हैं।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें।
एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है।
हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.